इस समय हम भुवनेश्वर स्टेशन पर हैं। भुवनेश्वर स्टेशन जो कि Odisha का एक मुख्य स्टेशन है और यहाँ की अगर हम बात करें तो इसका रीडेवलपमेंट किया जा रहा है। यहाँ पर नई नवेली बिल्डिंग बनाई जा रही है। इस स्टेशन को पूरी तरीके से यूजर फ्रेंडली बनाया जा रहा है। और यहाँ पर जब मैं ये बोल रहा हूँ तो आप सोच रहे होंगे कहाँ पर बन रही है बिल्डिंग, तो मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। और इस समय जो सामने आप ट्रेन देख रहे हैं इसको एमआर स्पेशल बोलते हैं और खुद रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव इसमें सवार हैं और वो इस काम को देखने के लिए यहाँ पर पहुँच रहे हैं और जायजा लेंगे कि आखिरकार यह काम कैसे हो रहा है, किस तरह से हो रहा है। तो यहाँ पर एमआर स्पेशल आ चुकी है, भुवनेश्वर स्टेशन पहुँच चुकी है और हम आपको बताएंगे कि किस तरह से इस स्टेशन की अगर हम बात करें तो यह स्टेशन खास हो जाएगा, क्योंकि 418 करोड़ रुपए की लागत से यह स्टेशन तैयार किया जा रहा है। और यहाँ पर रेल मंत्री खुद पहुँच चुके हैं। रेल मंत्री इस समय Odisha की यात्रा पर हैं और जो स्टेशन रीडेवलपमेंट की अगर हम बात करें तो आइए सीधा रेल मंत्री से ही समझते हैं कि आखिरकार क्या हो रहा है। अश्विनी जी, जब हम बात करते हैं Odisha की तो कई स्टेशनों का रीडेवलपमेंट चल रहा है और इस समय हम भुवनेश्वर स्टेशन पर हैं। पहले तो हमें बताइए Odisha में कौन-कौन से स्टेशन हैं जिन पर आपका फोकस है?
Odisha में पूरे के पूरे प्रदेश में करीब करीब सारा डिस्ट्रीब्यूटेड होके सत्तावन स्टेशंस को वर्ल्ड क्लास बनाने का काम चल रहा है। पूरे देश भर में 1309 स्टेशंस को वर्ल्ड क्लास बनाने का काम चल रहा है और प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का जो विजन है, उस विजन के हिसाब से, उस विजन के अनुसार स्टेशंस का रीडेवलपमेंट चल रहा है। शहर के दोनों हिस्सों को जोड़ना, बहुत अच्छी शानदार एक रूफ प्लाजा बनना जिसमें कि पैसेंजर्स आराम से वेट कर सके। जैसा आपने देखा होगा दुनिया भर में वीडियो जब आप देखते होंगे स्टेशंस के, तो उसमें आप देखते हैं कि एक बहुत बड़ा सा एरिया होता है जिसमें पैसेंजर्स आराम से वेट करते हैं, लोकल व्यंजन का लाभ उठा सके, फ़ायदा उठा सके, प्लस लोकल प्रोडक्ट्स को बेचने के लिए जगह मिले। ये सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए स्टेशंस का रीडेवलपमेंट किया जा रहा है। आप ये जैसे भुवनेश्वर की प्रोग्रेस अगर आप देखें तो इतनी तेज़ी से काम चल रहा है, वैसा ही कटक में, वैसा ही पुरी में, वैसा ही कुछ दिनों पहले जयपुर देख के आया, कुछ दिनों उससे पहले बेंगलोर देख के आया था, तो बहुत ही तेज़ी से काम चल रहा है।
सर, अयोध्या स्टेशन जैसा आपने दिखाया वहाँ पर किस तरीके से कॉन्कोर्स एकदम अलग तरीके का बन रहा है, तो उसी तरीके का काम यहाँ पर भी किया जा रहा है। तो अगर हम इस स्टेशन की बात करें तो किस तरीके से भुवनेश्वर के लिए एकदम आइकॉनिक बिल्डिंग साबित होगी?
बिल्कुल, ये भुवनेश्वर के लिए आइकॉनिक बिल्डिंग साबित होगी। आ, इसका जो रूफ प्लाजा है, वो रूफ प्लाजा अपने आप में एक नई मिसाल होगी और इस पूरे एरिया का, इस पूरे रीजन, भुवनेश्वर शहर के इस पूरे रीजन का डेवलपमेंट होगा। वैसा ही कटक में, वैसा ही बेंगलुरु में, वैसा ही कोची में, हर जगह स्टेशन अपने आप में एक सिटी का सेंटर बन रहा है।
सर, भगवान जगन्नाथ की जगह पुरी, और पुरी का जो हमने स्टेशन देखा जिस तरीके से रीडेवलपमेंट किया जा रहा है, तो पुरी के लिए क्या प्लान है उसके बारे में कुछ हम लोग बताइए।
पुरी का स्टेशन महाप्रभु श्री जगन्नाथ जी के संस्कृति को रिफ्लेक्ट करता हुआ स्टेशन है। जैसे आपने देखा अयोध्या धाम जंक्शन, वो भी प्रभु श्री राम के संस्कृति को रिफ्लेक्ट करने वाला स्टेशन है। इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखते बनाए गए। प्रधानमंत्री जी ने हमेशा कहा है, विरासत भी विकास भी। धन्यवाद।
आपका ढेर सारा धन्यवाद। तो यहाँ पर आप समझिए कि अगर हम भुवनेश्वर स्टेशन की बात करें तो एक अलग तरीके से इसको डेवलप किया जा रहा है और बड़ी तेज़ी से यहाँ काम चल रहा है। 2024 के दिसंबर तक इस स्टेशन को शुरू कर दिया जाएगा, ऐसा टारगेट है। कैमरामैन शकील अहमद के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, भुवनेश्वर।